हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका, जिसका नाम है Chartkagyan। तो चलिए दोस्तों, आज एक वीडियो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ जो कि बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे वीडियो रहने वाला है। आप लोग यहाँ पे ऑप्शन को बाय करते हो तो हर वक्त आप लोग यहाँ पे ट्रैप होते हो, है ना। तो वो क्यों? क्या आप, आप कभी आप उस चीज़ के बारे में कभी आप सोचे हो कि जब भी मैं एंट्री बनाता हूँ तो मेरा यहाँ पे लॉसेस क्यों होता है? ठीक है, मतलब मैं प्राइस एक्शन में कैसे क्या काम कर रहा हूँ कि मेरा यहाँ पे लॉसेस हो रहा है। आपके अंदर क्या है ना, देखिए मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, जिस दिन अगर आपके अंदर अगर पेशेंस आ गया, इंतज़ार करना अगर आप सीख गए, आप यहाँ पे स्टॉक मार्केट में Option Buying में पैसा बना सकते हो। नहीं तो आप कितना भी यहाँ पे मेहनत कर लेंगे वो नहीं काम करेगा। ठीक है, आपको एक प्रॉपर एक से दो सेटअप पे ही आपको रेगुलर यहाँ पे कंटिन्यूअस यहाँ पे काम करना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस और थोड़ा मोड़ा कैंडल स्टिक और जो भी मेरा पर्सनल यहाँ पे स्ट्रैटेजी है जो कि मैं यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके यहाँ पे काम करता हूँ। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त वो काम करता है। और जैसा कि मैं हर वक्त बोलते रहता हूँ, जो कि मेरा MINI HUNTER MASTER STRATEGY है, है ना, बहुत ज़बरदस्त टाइम फ्रेम पे वो बना हुआ है। वो आपको हमेशा इंतज़ार पहले करवाएगा। ठीक है, मार्केट को पहले जो करना रहेगा मार्केट पहले मार्केट करेगा, उसके बाद आपको वो परफेक्ट एंट्री देगा, तब आप यहाँ पे ट्रेड बनाइएगा, है ना। और लर्निंग के लिए जितना भी आप लोगों से मैं सारा ये सब जो शेयर कर रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। मैं कोई sebi registered नहीं हूँ, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे समझदार हैं, है ना, आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आज एक बहुत ही अच्छा एक सेटअप पे हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आप लोग, आप लोग क्या करते हो ना कि हर वक्त आपके आप लोग प्रिडिक्ट करते हो कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, मार्केट यहाँ से नीचे आएगा, तो आपके साथ ऐसा यहाँ पे क्यों होता है? देखिए मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त एक सेटअप में बता रहा हूँ। ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे बहुत अच्छा अच्छा सेटअप दिया है, फिर भी मैं आप लोग को एक और सेटअप में यहाँ पे बता रहा हूँ। जैसे कि मेरा two S S two R R, आप लोग यहाँ पे मैं आपको चैलेंज दे सकता हूँ कि वो प्राइस एक्शन में बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे काम करता है। इवन मैं यहाँ पे आज लाइव नहीं आया क्योंकि मार्केट अच्छा यहाँ पे काम नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे गुड मॉर्निंग मैंने बोला, ठीक है, आठ बज के बावन मिनट में ही। यहाँ पे मैं, मैं, मैंने यहाँ पे नौ बज के पचास मिनट पे ही यहाँ पे बोल दिया था कि यहाँ पे देखिए सेलर डे होगा। और मैं, मैं शॉर्ट वीडियो पे भी आपको बोला था कि देखिए अगर आपको बेस्ट मोमेंटम पकड़ना है तो आप यहाँ पे एक से दो दिन आपको, आपको वेट करना पड़ेगा, तभी आपको अपसाइड या डाउनसाइड का मोमेंटम मिल सकता है। अदरवाइज यहाँ पे सेलर डे रहेगा, सेलर यहाँ पे डीके लेंगे क्योंकि ऑलरेडी अभी प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हाई चल रहा है।
तो कम से कम उसको डेढ़ सौ, दो सौ प्रीमियम पे आने दीजिए, तो मोमेंटम यहाँ पे बन सकता है, ठीक है। फिर देखिए अब दस बज के चौंतीस मिनट, दस बज के चौंतीस मिनट का टाइम अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऑलमो-, ऑलमोस्ट देखिए इसी जगह पे, ठीक है, इसी जगह पे मैंने यहाँ पे क्या बोला, देखिए लर्निंग के लिए यहाँ पे बोला मैंने, ठीक है। यहाँ पे देखिए कीप आईज 46,500 का सी, ठीक है, मैंने बोला एबव कितना पे 46,555 के अगर ये ऊपर निकलेगा तो बहुत ही अच्छा अपसाइड का मोमेंटम दे सकता है। और मैंने यहाँ पे बोला कि एंट्री बहुत अच्छा है, ठीक है, 46,700 तक जा, जा, जाने दें इसको, ठीक है। और अगर इसका अगर आप यहाँ पे हाई देखेंगे तो देखिए ऑलमोस्ट आज का हाई यहाँ पे छियालीस हज़ार सात सौ सत्रह, हाई सत्रह, हाँ सत्रह का ये कैंडल देखेंगे तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे हाई लगाया है। तो मैंने ये कैसे प्रिडिक्ट किया, ठीक है, मैंने ये कैसे प्रिडिक्ट किया और मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बायर के लिए एक बहुत ज़बरदस्त ये सीक्रेट होने वाला है कि कैसे मैं buying मोमेंटम को पकड़ता हूं और कैसे मैं सेलिंग मोमेंटम को पकड़ता हूं और कैसे मैं प्रेडिक्ट कर लेता हूं कि आज मार्केट का यहाँ पे डाउन साइड का ट्रेड रहने वाला है, कैसे मार्केट का अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पे रह सक-, रह सकता है। तो अगर यहाँ पे आप खुद यहाँ पे देखो, ठीक है, अगर आप यहाँ पे खुद देखोगे तो मार्केट का अभी सेंटीमेंट यहाँ पे क्या चल रहा है, मार्केट का अभी सेंटीमेंट अभी क्या चल रहा है, मार्केट का सेंटीमेंट अभी अप ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे दिम-, आपका साइकोलॉजी यहाँ पे बन चुका है कि मेरे को जब भी अभी ट्रेड करना है ना, क्योंकि बहुत अच्छा डेली टाइम फ्रेम पे बहुत अच्छा ग्रीन कैंडल से नीचे से जाके मार्केट अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पे कर रहा है, तो एक buying का अपॉर्चुनिटी हम लोग लेंगे। जब भी मार्केट नीचे आएगा, है ना, जब भी मार्केट यहाँ पे नीचे आएगा तो यहाँ पे हम लोग buying का अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। ये तो मेरे को भी समझ में आ रहा है। लेकिन मान लीजिए कि अगर आप मार्केट में नए हैं फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मार्केट अपसाइड मोमेंटम करेगा या फिर डाउन साइड काम करेगा, ठीक है। तो देखिए जैसे मेरा देखिए प्रॉपर एक ही वे रहता है मेरा two S S two R R पे, अगर मेरे को अगर सक्सेस रेट अगर बनाना है तो सिर्फ और सिर्फ मैं two S S two R R पे ही बनाऊंगा यहाँ पे। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे लगा देता हूँ, ठीक है। 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखिए सेटअप मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, सेटअप, सेटअप मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। आपको बस कुछ नहीं करना है, पूरे मार्केट को जैसे जो करने दे कर रहा है मार्केट को करने दीजिएगा, ठीक है। आपका बस और बस, ठीक है, बस एक ही कैंडल पे तो भैया आपको नजर रखना है, ठीक है, एक कैंडल पे आपको नजर रखना है। इसका हाई इसका लो बस मार्क कर लीजिए। अगर आपको और एक्यूरेसी यहाँ पे बढ़ाना है, बढ़ाना है तो इसके ओपनिंग और क्लोजिंग को भी आप लोग कंसीडर कर लीजिएगा, तो भी आपका बहुत ज़बरदस्त एक्यूरेसी यहाँ पे देखने को मिल सकता है, ठीक है, है ना। आप लोग खुद यहाँ पे देख सकते हैं, है ना, खुद आप लोग खुद यहाँ पे देखिए रेंज बन रहा है। तो ये कैसे मैं प्रिडिक्ट करता हूँ, अगर आप two S S two R R का वीडियो अगर नहीं देखे होंगे तो आई बटन पे उसका मैं लिंक डाल दूंगा, आप जरूर जाकर देखिएगा, ठीक है। अगर वो अगर आप लोग देख लिए और एक बार आप समझ गए ना, कि मार्केट में, हाँ मार्केट में सच क्या है, तो आपको यहाँ पे पता चलेगा, ठीक है। तो देखिए आपको मैं हर बार बोलते रहता हूँ कि कल का हाई, कल का लो, कल का लो, मतलब हाई लो ओपन क्लोज, मैंने अपने चैनल पे इसका भी मैंने सेटअप दिया है, है ना, वो भी जाकर आप यहाँ पे देखिएगा। तो देखिए पहला कैंडल को आपको यहाँ पे नज़र करना है, फिगर आउट करना है, ये आपने फिगर आउट कर लिया, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो पहला जो कैंडल है तो इसका ओपनिंग कितना पे हुआ था, इसका ओपनिंग हुआ था छियालीस हज़ार पाँच सौ बासठ। देखिए यहाँ पे सब कुछ आपको दिखेगा, अगर कर्सर अगर यहाँ पे आप रखेंगे तो ओपनिंग यहाँ पे दिख रहा होगा, ओपन हाई लो क्लोज, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप ओपनिंग देखेंगे तो forty six thousand five hundred sixty two पे मार्केट ओपन हुआ और ये क्लोज का कितना पे किया, ये ओपनिंग जो हुआ तो क्लोजिंग यहाँ पे ये कितना किया, क्लोजिंग यहाँ पे छियालीस हज़ार पाँच सौ किया, ठीक है। तो ओपनिंग भैया पाँच सौ बासठ था और क्लोजिंग हमारा है ना ओपनिंग से नीचे मिला, यानी क्लोजिंग हमारा छियालीस हज़ार पाँच सौ मिला है, तो मिला है यहाँ पे। और देखिए तो आपको यहाँ पे क्या करे, तो मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअस नीचे जब क्लोजिंग हुआ है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा कंसीडर कर सकते हैं कि जब नीचे हुआ है तो यहाँ पे आप डाउन का ही देखिए, आप डाउन का ही ट्रेड प्लान करिएगा, ठीक है। पहला कैंडल को आप यहाँ पे देखिएगा, डाउन का ही प्लान करिएगा, बहुत आराम से आपको पकड़ में आ जाएगा, डाउन का ही प्लान करिएगा। देखिए बहुत लोग फाइव मिनट का जो सेटअप यहाँ पे यूज़ करते हैं ना, तो आप यहाँ पे एंट्री बनाइएगा। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा एंट्री बनाओगे, मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगा, थोड़ा सा नीचे आएगा, तो आप ना मतलब रुक नहीं पाओगे, आपका इतना बड़ा प्रॉफ, आप, आपका प्रॉफिट कम दिखेगा, ठीक है, प्रॉफिट आपका कम दिखेगा, लेकिन आपका लॉस यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि ऑप्शन बायर के अगेंस्ट में रहता है सारा, है ना, थीटा वेगा गामा ये सब सारा मतलब कि ऑप्शन बायर के अगेंस्ट में रहता है, है ना। आप लोग नहीं पता होगा तो आप वीडियो के नीचे आप कमेंट करके मेरे को बताइएगा, ठीक है। तो आप यहीं पे एंट्री बना लीजिएगा, ठीक है। फाइव मिनट के सेटअप आप यहीं पे एंट्री बनाइएगा, है ना। अगर आपको स्कैल्पिंग करना रहेगा तो यहीं पे आप, यहीं पे आप प्रॉफिट इतना दूर कैप्चर कर लीजिएगा, ठीक है, इतना दूर कैप्चर कर लीजिएगा। यहाँ आप क्यों इस, इस फाइव मिनट के हाई लो पे आप क्यों यहाँ पे बनाइएगा, नहीं बनाना, आप लोग मत बनाइएगा यहाँ पे, ठीक है। अगर आप बनाते होंगे तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा क्या सक्सेस रेट आपको अच्छा मिल रहा है। हम हाँ ठीक है, मानते हैं कि अगर आप 500 लॉट पे काम करोगे, 1000 लॉट पे काम करोगे, तो अगर आप बनाओगे तो आप स्कैल्पिंग करोगे, 10 पॉइंट लेके आप प्रॉफिट बुक कर लोगे। लेकिन मान लीजिए कोई एक लॉट या दो लॉट से अगर काम कर रहा है ना, तो आप प्रॉफिट नहीं बुक करिएगा। आपको यहाँ पे 600-700 दिखेगा, अरे भैया 600-700 में क्या ही बुक करूँ, और आप लॉस पे बैठे रहिएगा, 2000-3000 के लॉस पे बैठे रहिएगा। ऐसा ही होता है जनरली, ठीक है। चलिए तो सेटअप आप लोग को पहला ये बता दिया मैंने, है ना, कि ये जो क्लोजिंग जो प्राइस है उसके नीचे जैसे मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअस यहाँ पे ट्रेड करता है तो आप यहाँ पे बने रहिएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लोजिंग है, तो क्लोजिंग जैसे कि मैंने आप लोग को बताया, जो प्रीवियस जो हमारा ये जो चार्ट है, ये जो हमारा चार्ट है, चार्ट ही देखिए सब कुछ कहता है, ठीक है। सब जो ओ आई डेटा होता है, ये सब, सब, ये सब तो सब प्राइस पे सब कुछ चेंज होते रहता है डेटा ये सब, है ना। तो आप समझिए, तो यही हमारा सब कुछ है। अगर आपको ये सब फिगर आउट नहीं भी करना है, ठीक है, तो प्रीवियस चार्ट का कम से कम इसका high low open close mark करके रखिए। देखिए यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस के पास यहाँ पे आया, ठीक है, क्लोजिंग प्राइस के पास आया, काफ़ी ज़्यादा देर यहाँ पे टाइम स्पेंड किया, ठीक है। अगर आप प्रीवियस डे का अगर ओपनिंग अगर यहाँ पे देखोगे तो इसका ओपनिंग है छियालीस हज़ार तीन सौ पचास, छियालीस हज़ार तीन सौ पचास, ठीक है। देखिए एक कैंडल यहाँ पे स्पाइक मारा लेकिन अपने को क्लोजिंग नहीं मिला। जब तक ओपनिंग और ये जो क्लोजिंग है, सॉरी इसका कम से कम जो ओपनिंग है, अगर ग्रीन कैंडल है तो जब तक, जब तक ग्रीन कैंडल ओपनिंग कैंडल जब तक यहाँ पे अगर इसके नीचे क्लोजिंग नहीं करता है तब तक आप यहाँ पे, तब तक आप यहाँ पे सेल का प्लान मत करना, मतलब पीई को बाय मत करना कि मार्केट यहाँ से गिर जाएगा। हाँ, जब यहाँ पे क्लोजिंग अगर आपको मिलेगा तो आप यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर सकते हो, तब आप यहाँ पे पीई में पीई को बाय करके आप यहाँ पे निकल सकते हो आराम से, है ना। और यहाँ पे आप यहाँ पे इजीली अगर आप देखोगे तो कंसोलिडेशन जोन, ये सब जोन, ये सब जोन है ना, जहाँ जहाँ पे आपका स्विंग आपको नजर आता है ये सब आप यहाँ पे टारगेट पकड़ लीजिएगा। अगर नहीं पकड़ में आ रहा है टारगेट तो आप यहाँ पे सीधा फाइव मिनट का ये वाला जो है ना, ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ये सब रेजिस्टेंस है, ये सब रेजिस्टेंस है, तो एक यहाँ पे जोन कंसीडर हो गया है कि ये रेजिस्टेंस है, तो आप ये सब आप टारगेट ले सकते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है ना आपको, है ना। अगर नहीं समझ में आएगा तो कमेंट करके मेरे को बताइएगा, ठीक है। चलिए ठीक है, मार्क जरूर करके रखिएगा इसका, ये अपना जो ओपनिंग और क्लोजिंग है ये एक सपोर्ट की तरह यहाँ पे काम करेगा। अगर आपको यहाँ पे अगर टूल्स अगर यूज़ करना है, ठीक है, अगर आप यहाँ पे टूल्स यूज़ करोगे तो आप यहाँ पे ये करना, ठीक है, ये रेक्टेंगल ले लेना, ठीक है, ये रेक्टेंगल करके यहाँ पे ईजिली ये आप ओपन और क्लोज का बना देना, ठीक है। जब तक इसके नीचे आपको नहीं मिलेगा आप यहाँ पे डाउन का ट्रेड मत बनाना, ठीक है। और रही बात मिनी हंटर मास्टर स्ट्रैटेजी, तो मेरा जो मास्टर स्ट्रैटेजी है, मेरे को इसी जगह पे कोई कैंडल पे एंट्री दे दिया था और ये मैंने एक बहुत अच्छा यहाँ पे मोमेंटम यहाँ पे पकड़ा। जो भी यहाँ पे मेरी प्रीमियम लर्निंग ग्रुप है उनको मैं निफ्टी का यहाँ पे बोला था कि की प्राइस देखिएगा, लेकिन यहाँ पे जो स्पाइक जो आया ना निफ्टी फिफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी में भी देखिएगा आपको, आप यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे जो आया ना ये वाला जो सपोर्ट जो यहाँ पे स्पाइक लगाया ना, तो यहाँ पे ये एस एल हिट कर दिया। एस एल हिट करने के बाद फिर से यहाँ पे बायर कंटिन्यूअसली देखिए आए और मार्केट को एकदम से अप ट्रेंड में एकदम से ले गए और लास्ट में जाके यहाँ पे जाके, है ना, यहाँ पे जाके गिरा ये।
चलिए ये हो गया। तो पहला आप यहाँ पे समझ गए, यहाँ पे जब तक इस ओपनिंग और क्लोजिंग, ये ओपनिंग के नीचे जब तक आपको क्लोजिंग नहीं मिलेगा तब तक आप डाउन का ट्रेड मत करिएगा, ठीक है। डाउन का ट्रेड आप इजीली यहाँ पे नहीं करोगे। उसके बाद उसके आप उसके बाद आप यहाँ पे क्या करोगे, ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पे क्या करोगे, तो आप यहाँ पे क्या करोगे कि ये वाला जो आपका फाइव मिनट का जो ये वाला जो कैंडल है, पहला वाला जो कैंडल है, ठीक है, तो इसके ऊपर इस लो, इसका लो अगर आप देखोगे तो forty six thousand, forty six thousand four hundred thirty two इसका लो लगा है। तो जब तक कोई कैंडल इस लो के ऊपर क्लोजिंग नहीं देगा तब तक आप यहाँ पे कॉल का पोजीशन नहीं बना, बना सकते हो, नहीं बनाइएगा आप लोग, ठीक है। ये एक सेटअप के अकॉर्डिंग सारा आप, आपको मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। तो आप यहाँ पे ये देखो, ये वाला जो अपना जो बड़ा वाला जो कैंडल है, ठीक है, ये जो अपना बड़ा वाला जो कैंडल है ये इस लो के ऊपर क्लोजिंग कर दिया। इसका आप यहाँ पे एसएल लगाओगे, बफर लगाओगे और ये आप यहाँ पे राइड करोगे और टारगेट आप सीधा इसके हाई पे आप ले लोगे, यही आपका टारगेट रहेगा। तो आप लोग गलती क्या करोगे ना कि यहाँ पे जब मार्केट इतना दूर राइड करेगा ना तो आप लोग यहाँ पे कॉल को बाय करोगे। ये मैं आगे आपको समझाऊंगा कि कैसे काम किया जाता है। ये सेटअप पे आप यूज़ करो, ये सेटअप आप यूज़ करो, आप लॉजिक को समझो कि प्रीवियस कैंडल का ओपनिंग जो, जो भी अपना ओपनिंग रहेगा इसके नीचे अपने को अगर फाइव मिनट में जब तक क्लोजिंग नहीं मिलेगा तब तक आप यहाँ पे डाउन का ट्रेड मत करना। अगर आप ऊपर से खुद यहाँ पे देखोगे तो इंट्राडे के अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे 300 पॉइंट, 270, 280 पॉइंट गिर चुका है। तो कभी ऐसा हुआ है 22 दिन के ट्रेडिंग सेशन में, 22 दिन के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे कि मार्केट यहाँ पे लगातार मतलब कि, अ, हज़ार पॉइंट गिर जाए? ऐसा नहीं होता है। कभी इलेक्शन हो गया, कभी कोई पॉलिसी, पॉलिसी आने वाला रहता है तो ऐसा होता है, फेड का मीटिंग रहता है तब ऐसा होता है, ठीक है। ये आप समझ गए, इजली आप समझ गए। अब चलिए यहाँ पे खुद आप खुद देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए जब तक आप यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देखो आपका ये एक मेजर सपोर्ट हो गया, ठीक है, आपका ये हमेशा मार्क रहेगा। तो आप हमेशा यहाँ पे क्या करोगे ना, कॉल पुट मत करना, आप हमेशा buying का अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ढूंढना, ठीक है, buying का अपॉर्चुनिटी ढूंढना। और देखिए टोटली आज मार्केट यहाँ पे देखिए साइडवेज था, टोटली सेलर डे था, सेलर का डे था। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन हुआ, यहाँ पे आपको negative candle, shooting star candle मिला है ना, जो कि आपका देखिए यही एक रेजिस्टेंस था, ये हाई एक रेजिस्टेंस था, है ना, यहीं पे मार्केट गया और फिर स्लो एंड स्टडी, फिर मार्केट अपना ये क्लोजिंग प्राइस के इस लो के पास यहाँ पे आ गया, है ना। तो ये अगर मूवमेंट नहीं धर, नहीं पकड़ भी पाए तो यहाँ पे गिरते हुए मैं पुट को बाय नहीं करेंगे, गिरते हुए बढ़ में जब यहाँ पे इस लेवल पे जब आया तो यहाँ पे कॉल का पोजीशन मारिए और सीधा आप यहाँ पे स्कैल्पिंग कर लीजिए, है ना। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे ये सेटअप है। आपको मैं थोड़ा बैक टेस्ट भी यहाँ पे करवा देता हूँ, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मे-, इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये होने वाला है।
चलिए अगर इसका आप देखिए, इसका अगर आप यहाँ पे क्लोजिंग देखेंगे तो इसका क्लोजिंग आपको 46,266, ठीक है। इसके बाद कोई भी क्लोजिंग अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसके नीचे यहाँ पे नहीं हुआ है, नहीं हुआ है ना क्लोजिंग। इसका क्लोजिंग कितना 66 का, इसका क्लोजिंग कितना 78 का क्लोजिंग है, नहीं मिला है। तो आप हमेशा ये आपका सपोर्ट के जैसे यहाँ पे काम करेगा मार्केट, है ना, हमेशा सपोर्ट की तरह यहाँ पे मार्केट काम करेगा। देखिए ये, ये सपोर्ट के जैसा काम किया, यहाँ भी आया सपोर्ट बनाया, यहाँ भी आया सपोर्ट बनाया, यहाँ भी आया सपोर्ट बनाया, यहाँ भी आया सपोर्ट बनाया बनाया। तो हमेशा आप इंतज़ार करो कि मार्केट ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, कोई मेरे को मतलब नहीं। जब मार्केट जब नीचे आएगा ना तो आप अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करो, तब आप यहाँ पे बाय करो। किसको, कॉल को बाय करो, क्योंकि आपका एक सपोर्ट यहाँ पे बना हुआ है कि मार्केट अगर गिरता है, है ना, तब इसके नीचे जब तक क्लोजिंग नहीं मिलेगा तब तक मेरे को कॉल में यहाँ पे बने रहना है, ठीक है। चलिए और देखिए आपको मैं थोड़ा यहाँ पे बैक टेस्ट करवाता हूँ। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे 9:15 में मार्केट ओपन हुआ, अभी भी क्लोजिंग नहीं दिया। देखिए ये कितना ज़बरदस्त ये जो ओपनिंग है इसके नीचे क्लोजिंग यहाँ पे ये कैंडल दे दिया है ना, कैंडल क्लोजिंग दे दिया। इसी कैंडल का आप क्या करो ना, इसका हाई आप ऐसे लगाओ और ईजिली यहाँ पे टारगेट आप यहाँ पे देख लो। आप खुद यहाँ पे टारगेट अगर देखोगे तो ये देखिए 124 पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहा है इंडेक्स पे, सोचिए, है ना, 124 पॉइंट आपको यहाँ पे मिला है, सोचिए कैसे। फिर यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जब तक अब इस जो अपना जब फिर ये तो हो गया डाउन का ट्रेड मैंने आपको दिखा दिया। अब आपका जब तक आप कॉल में कैसे एंट्री यहाँ पे बनाओगे, खुद सोचिए आप कॉल में एंट्री अब कैसे बनाओगे। मान लीजिए कि ये छूट गया, तो जब तक ये वाला कैंडल या फिर पहला वाला कैंडल या तो प्रीवियस कैंडल या तो इस कैंडल के ऊपर जब तक क्लोजिंग नहीं मिलेगा कोई अच्छा, तब तक आप कॉल में एंट्री नहीं बनाओगे। अगर क्लोजिंग अगर दे दिया है तो आप यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ढूंढिएगा कि मेरे को यहाँ पे कॉल में एंट्री चाहिए। देखिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मार्केट यहाँ पे बना और फिर मार्केट में एक देखिए कितना मस्त यहाँ पे मोमेंटम आप यहाँ पे कैप्चर आप लोगों ने यहाँ पे किया होगा। देखिए ये देखिए, है ना, पावर। तो ये ऐसे यहाँ पे काम करना है, बस दो कैंडल पे आप काम करिए। प्रीवियस कैंडल का जो भी अपना लास्ट कैंडल है, जो भी अपना प्रीवियस जो कैंडल है, प्रीवियस, प्रीवियस डे का जो चार्ट है उसका लास्ट कैंडल को उस पर आप ओपनिंग और क्लोजिंग पे ध्यान दीजिए, ओपनिंग और क्लोजिंग पे ध्यान दीजिए। और पहला जो इंट्राडे का है ना, इंट्राडे का, इंट्राडे, इंट्राडे, ठीक है, इंट्राडे, इंट्राडे का पहला 5 मिनट का कैंडल पे नज़र दीजिए, ठीक है। बस ये बस इतना ही आप सेटअप में बस आप यहाँ पे आप अपना रूल बना लीजिए और उसके बाद आप इसको जाके देखिए, बहुत ज़बरदस्त ये काम करेगा, है ना। इस वीडियो को कमेंट ज़रूर आप लोग करिएगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इंफॉर्मेटिव वीडियो लगा होगा तो ज़रूर करिएगा, ठीक है।
और MINI HUNTER MASTER STRATEGY जो मेरा जो यहाँ पे है वो मैं एक एप्लीकेशन पे यहाँ पे दे दिया हूँ, जिनको भी बाय करना रहेगा मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे ये chartkagyan पे 1541 अपने मेंबर हैं, यहाँ पे मैं दे दूंगा। आप क्लिक करके पेमेंट करके आप इजीली उसको देख सकते हो। फाइव, पांच वीडियो है, बहुत ज़बरदस्त है। पहले उसका क्या कॉस्टिंग था क्या नहीं, मैंने उसको बहुत जबर-, ज़बरदस्त डिस्काउंट में दे दिया है। एक ट्रेड का आपका नॉमिनल फी है, कुछ भी नहीं है। मेरे को पता है उतना तो आप डेली का लॉसेस कर रहे होंगे, लेकिन आप कुछ नहीं कर पा रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप जो भी देखोगे, आप खुद देखो, मान लीजिए कि इतना बड़ा गैप डाउन हुआ, ठीक है, गैप डाउन हुआ तो आप मेरे को बताइए, ठीक है, गैप डाउन हुआ, मार्केट नीचे है, है ना, तो आप यहाँ पे कॉल का पोजीशन कब बनाओगे? जब तक इस क्लोजिंग या ओपनिंग के जब तक ऊपर आपको एक अच्छा कैंडल नहीं मिलेगा तब तक आप पोजीशन नहीं बनाओगे। देखिए बहुत अच्छा कैंडल यहाँ पे ये वाला कैंडल मिला, इसका लो ऐसे और ये टारगेट काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। टारगेट हम यहाँ पे क्यों ब्लॉक करेंगे भैया? ये देखिए, ये, ये वाला मेरा रेजिस्टेंस है ना, तो हम यहाँ पे रेजिस्टेंस पे आया, हम प्रॉफिट बुक करेंगे। हम यहाँ पे जाके किसका ब्रेकआउट होगा, मैं कॉल को बाय करूँगा तो आपका पैसा कभी बनेगा नहीं बनेगा, है ना। हाँ, ये फिर मोमेंटम आया तो मैं पकड़ लूँगा। अब इसको बोलो सर ये मोमेंटम आप कैसे पकड़ ली, पकड़ लिए, तो नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट वीडियो मैं इसके ऊपर ही बनाऊंगा, लेकिन वीडियो के नीचे आप कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, तो ही मैं बनाऊंगा, ठीक है। बहुत ज़बरदस्त ये काम करता है। और MINI HUNTER मैं यहाँ पे आपको मैं दे दूंगा, यहाँ पे आपको जो करना रहेगा आप वो वीडियो आप ले लीजिएगा। अगर ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय श्री श्याम।